जैसी तराम जै प्रशुराम अब हम गोधुली समय का विचार करें हैं कि गोधुली समय वो सब कारियों में मुन्यों ने सुब कहा है जैसे कि गोधुली समय किसको कहा जाता है गवालों के लकडिशे हाकते हुए सायम काल के समय में गायों के खुर्षे उड़ती हुई जो धूल है वह इस्त्रियों के विवाह समय में अनेक प्रकार के धन पुत्र आरोग्य सोभाग्य देने वाली है उस कारण इस समय में नक्षत्र तिथी करन लगन प्रसिद्ध योग देखने की आवशक्ता नहीं है आकाज में उड़ता हुआ गोरज यानि धूल पुरुशुक पुरुशों के खराब पाप को भी नास करता है इसलिए गोधुली समय में किया हुआ विभा पाणी ग्रहन संस्कार बहुत ही सुविफाल दायक है जैसिताराम जैपरसुराम स्रीबाला जी जोतिस कारियाले में आपका स्वागत है